मुंगेर कासिम बजार थाना की पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर बीचागाउं स्थित किशन कुमार के घर पर छापे मारी कर पांच अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया. गिरफ्तार अपराधियों के पास से दो देशी कट्ता, एक मिसकेट चहपीस जिन्दा कार्तूस छह लीटर विदेशी शराब, पांच पीस मोबाईल तथा 2216 रुपया नग्द बरामद किया गया है. पकड़ाए सभी अपराधिक उख्यात पवन मंदल के सहयोगी बताए जाते हैं जो किसी बड़ी अपराधिक घटना को अंजाम देने के उद्देशे बीचागाउं में इकठा हुए थे. पकड़ा इस अभी अपरादी कुख्यात अपरादी पवन मंदल के सहयोगी बताए जाते हैं गिरफ्तार आरोपियों के विरुद्ध कासिम बजार थाना में कांट संख्या दो सो अठाव बाईस दर्जकर आर्म्स एक्टर उत्पाद अधिनियम के तहट प्राथमी की दर्जकर जेल भीज दिया है उक्त जानकारी बुद्वार को प्रेस कॉनफरेंस के दोरान इस पी जगनात रैडडी जिलारेडी ने दी गिरफतार अपरादियों में कासिम बजार थाना क्शेत्र के बीचागाव निवासी किशन कुमार, मौकवीरा निवासी सागर कुमार उर्फ गोलू, आमगाची नि अमित कुमार तथा नया रामनगर थाना क्शेत्र के सिंधिया निवासी विशाल कुमार शामिल है, जिसमें से किशन कुमार और सागर उर्फ गोलू का पूर्व से आपरादिक इतिहास रहा है, दोनों आर्म्स एक्ट के मामले में पूर्व में भी जेल जा चुके हैं, सी बड़ी वारदात को अंजाम देने की योजना बना रहे हैं, सूचना सत्यापन के पश्चात कासिम बजार पुलिस और जिला सूचना इकाई की टीम गठित कर चापामारी का आदेश दिया गया, रात करीब 1-11 बजे टीम ने किशन कुमार सिंग के घर पर चापामारी की, जहां से पांच अपरादियों को पुलिस ने गिरफतार किया, इनके पास से हथियार तथा किशन कुमार सिंग के घर से काफी मात्रा में शराब भी बरामद किया गया, अपरादियों को पकरने पहुंची चापेमारी दल में कासिम बजार थाना के पुलिस आवर निरीकशक म को सम्मानित किये जाने की बात कही। एक कका तुस चे पिस मिला है, और उसके साथ इए शिराब का कुछ गोटि भी मिला होग। और जब्रमारी दल में हमारा जो थानादश जिसा है नहीं थे उसमें मजवार मज़ार मंदूर वार सब इस्पेंटर थे और उनका बियाईू टीव यह सबने लिए इनको रेड़ करते हैं पकड़ा दूसर यह लुक में तो क्या है जो थार? इनके कवर मंदल जो अपरा दी जो है इनके ग्यांग के मेंबस से तो अभी रिजन्टले गटना होआता है उनको वाच कर रहे है तो उसी में सुचना मिलाता है कि यह लोग यहां चिपे हुए इनका अगर कुछ शिरापी रहे है और कुछ हत्यार भी है इनके पास उसी कि